जी मेरे नाम है शांतनु सुकला और मैं आप सभी दोस्तों का हारतिक स्वागत करता हूँ bankersetra.com के ओफिसेल यूट्यूब प्लेटफॉर्म अड़नोडिफोर सैवल पे दोस्तों आपके सामने तीन सवाल दिख रहे हैं तीन क्वेश्चन दिख रहे हैं जी चीज़े हम यहाँ पे सेखने वाले हैं दोस्तों आप सबको पता है calculation आप किसी भी exam की preparation कर रहे हो जाए बैंकिंग, SSC या रेलवे हर एक जगहां पे आपकी maths में calculation का अहम महत्तु होता है और आप सब जानना चाहते हैं सीखना चाहते हैं कि calculation जल्दी कैसे करें तो Vedic Maths के अंतरगर हम लोग यहाँ पे एक तीन ही आपके सामने सवाल दिख रहे हैं जिनको हम solve करने का एप्रोज सीखेंगे दोस्तों तो आएगे बिना देरी के दोस्तों शुरू करते हैं अगर आप चैनल पे नए हैं तो subscribe जरूर कर लीज़ेगा तो इस टाइब के सवालों को solve करने के लिए सबसे पहले आपको कुछ बेसिक चीजे दोस्तों सीखनी पड़ेगी और बेसिक चीजों में आप सब आप इसे जातर बच्चे 11 का multiplication जानते होंगे कि मैं किसी भी नंबर को 11 से कैसे multiply किया जाया माली जी मैंने आपके सामने नंबर लिख दिया कि लिखा है 6,3 और 4 लिखा हुआ दोस्तों मैंने खा है इसको 11 से multiply करूँ तो जातर बच्चे सिधा simply आप लोग इसके पहले जो टेक्निक सीखे हैं वही चार लिखा 4 और 3 को एड़ करते हुए चलेगे वही आप सब आप इस जातर बच्चे जानते हैं असल माईनों में थोड़ा और डीप अगर घूसा जाए और थोड़ा डीप जाए तो हमको यह पता चलता है कि देखो simply यहाँ पर शुरू करते हैं यही से इसका base बनेगा तब आप वहां तक पहुँच जाओगे और हर एक टेक्निक को सीखने के लिए एक बात ध्यान रखेगा आप सीखने में हो सकता थोड़ा सा आपको उल्जंसी हो लेकिन एक बार अगर आप एक टेक्निक को एक टेक्निक पर आधारित कम से कम 15 20 सवाल 100 उकर लोगे तो automatic उस पर आपकी habit बन जाएगी और जब habit बन जा हम ध्यान दे घ्यान दे रहे हैं दोस्तों यहां पर कैहा कि दो डिजीट है तो हम क्या करेंगे सबसे पहले इंको एड़ करेंगे इंगे एंगे 4 और 0 को एड़ करो यानि दो digit है तो दो दो place को add करना 4 और 0, खाली दो number pick करें 4 के बगल वाली सिर्फ एक number यानि दो number का pair बना रहे है 4 और 0 का add कर दिया 3 और 4 को add कर दिया 7, 6 और 3 को ऐसे add कर दिया 9, और 0 और 6 को ऐसे add कर दिया तो हमारा कितना आ गया 6 बस कहानी कहता तो इसका जो प्रोड़क्ट रहा वो यह इतना रहा अब यहां पर हमने क्या देखा दोस्तों कि 11 से मल्टिप्लाई है ठीके जी अगर इसी चीज़ को थोड़ा और आगे बढ़ाते हैं दोस्तों ध्यान दीजिएगा यहीं से कहानी सुरू होगी और एक के दोनों वन थे अभी यहां पर टू हो गया लगिन फिर से वही बात कि यहां पर क्या है दोस्तों यहां पर दो डिजिट लिखी हुई है दो डिजिट है तो हम यहां पर क्या करेंगे दो जीरो बढ़ाना है जीरो फिर यह नमबर लिख देंगे 5,2,4 और इसके बाद एक और अब बहुत ध्यान से समझना अभी तक क्या था वन के बाद दोस्तों वन लिखा था तो हम नंबर्स को डारेक्ट एड कर रहे थे लकिन चुकि यहां पर दो आ चुका है तो हम क्या करेंगे इंडिविजुल नंबर को दो से मल्टिप्लाई करेंगे ठीक है जिस नंबर को यहा हमने 2 से मल्टिप्लाई किया कितना आगया तू टू उता 4 और 4 के बाद कितना एड करना है यह इतना एड करना हमें यह 2 दो दिजिटी एड करने है दो गुडे, 20 गूडे, ADD और 4, अब 4 को चार से future, वहाज़ हम बहूंकर करेंगे value कितनी आएगी तो 12 और carry हमारा 1 हो गया अब 0 को 2 से multiply करेंगे 0 ही होगा 0 और 5 को add करोगे 5 आएगा 1 carry मिला के हमने लिख दिया 6 के परापर 6 to 8 8 फिर से कहेंगे अगर आपको कोई चीज समझने में दिक्कत होगी न तो वीडियो को एक दो बार और रोक रोक के देख लेना लेकिन फिर से कह रहे हैं समझने में हो सकते थोड़ी से addition आए लेकिन जब एक बार आप समझ गए अच्छे से न और खुट जब 15 भी सवाल परफॉर्म कर लोगे एक टेकनिक पे तो आपके लिए आप इसके हैविच्वल हो जाओ और तब आपको फिर इसका असली जो इसका मतलब है न मजा वह आपको तब देखने को मिलेगा तो हमने देखा अगर अगर हमें 11 से मल्टिप्लाइ करें यानि 1 के बाद जब सिंगल वन था तो हम डारेक्ट कर रहे थे लकिन वन के बाद जब एक और टू आ गया तो हम लोगों ने इस तरीके से कर दिया दोस्तों अब इसी तरज पे एक और सवाल हमा इसी चीज को थोड़ा और आपको एलेब हम देख रहे हैं कितने डिजए दो डिजिट है दो डिजिट है तो दो जीरो बढ़ाएंगे जीरो टू शिक्स थ्री और फिर एक जीरो कर दिया ठीके जी हम देख रहे हैं कि हमारे पास वन के बाद क्या लिखा एट यानि हमें इंडिविजुल नंबर्स को कितने से मल्टि चे चांडिविज चीरो आठ गुड़े चे अर्तालिस अर्तालिस ओर टीन एड करो कितना अगा एके लिखा लिखा एकंवर इटा भी और दो एड करो कि तिरपन तीन केरी पांच की बराबर इसको आठ से मल्टिप्लाई कर दिया आठ गुड़े दो 16 16 और छे एड करो कि 22 औ 205 मिलके 27 स्कैरी हमारा 2 आ गया, इसको 8 से multiply करते हैं दोस्तों, ठीक है, ठीक है, इसको 8 से multiply करते हैं, 0 और फिर इसको हमने यहाँ पर जब add किया, दोस्तों, कितना आ गया, 2, ठीक है, 8 गुड़े 0, 0 ही होगा, 0 और 2 मिलके 2 हो गया, 2 में हम जब इस 2 को add करेंगे, तो value कितनी आ जाएगी, 4 की बराबर, so 4734, इस सवाल का दोस्तों, जवाब हो गया, ठीक है, तो मेरे ख्याल से, यह चीज़ें आप समझ गए होगे, अब बहुत ध्यान से देखना, तो अगर, अगर 2 डिजिट की number है, तो किस तरीके से multiply कर रहे ह है, वो आप सब लोगों ने देख लिया, अब इसके बाद कहानी अब शुरू होने चल रहे है, ध्यान रखेंगे दोस्तों, आपको last में कहां तर पहुंचना है, आप बहुत अच्छे से जानते हैं, अब इसी तरज पे अगर 3 डिजिट की number सा जाए, तब कैसे multiply करेंगे, स 3 डिजिट की number हो गए है दोस्तों, तो अब क्या होगा, सेम कहानी वही चलेगे, कुछ विशेस बदलाव नहीं होगे, आपको बस क्या करना, 3 डिजिट है तो हमें इस बार 2-2 जीरो बढ़ाने है, पहले देखो, एक के बाद जब सिर्फ सिंगल वन लिखा था, तो हम 1-0 य यह हमारी 3 डिजिट है, यहाँ पर, 3 डिजिट है, तो हमें 3-3 नंबर को विस्टा, इस बार हमें add करना है, यह बात ध्यान रखेगा, तो सबसे पहले triple 1 है, तो हमारे पास शुकी, आखिरी अंक जो हमारा 1 ही है, तो 1 से multiply करने का कोई फर्क पढ़ता नहीं, यह हमारा simply 4 ही ह तो हम 4, 0 और 0 add करेंगे, नंबर 4 आएगा, इस जगा पर आते हैं 2 पे, तो हमें कितने को add करना है, 3 डिजिट, ठीक है जी, तो 2, 4 और 0, इनको add करो कितना आजाएगा, 4 और 2 मिलके 6 हो जाएगा, फिर इस पर आजाओ, हमें 3 डिजिट को लेके चलना है, 3, 2, 5, 5, और 4 मिलक 9 हो गया, फिर इस जगा पर आते हैं 3 डिजिट, यानि 0, 3, 2, 0, 3, 2, कितना होगा, 3 और 2 मिलके 5 हो गया, इस जगा पर आते हैं, कितना add करना है, 0, 0, 3, कितना आजाएगा 3, तो आपका जवाब 3, 5, 9, 6, 4, बहुत ध्यान से अब आपको, शायद आपको connectivity समझा रही हो, कि ज चलना है, I hope इतनी बात लिए समझ आ गई होगी, अब इसी तरज पर अगर इन numbers को बदल दिया जाए, यह जो last वाला 1 है, जैसे उसमें बदल रहते हैं, कि एक के बार कुछ भी आ जाए, 2, 3, 4, 5, 7, तो उसी number से multiply करना होता है, ऐसे ही सेम अगर इस जगा पर हम लोग आए, क हमने कहा भाई, तीन डिजिट है, मतलब एक सिंगल के बाद दो लिखा है, तो हम दो 0 इधर बढ़ाएंगे, number को लिख दिया, 2, 3, 4, और फिर दो डिजिट और बढ़ा लिया, और इसके बाद अब हमें simply करना क्या है, ठीक है, इतना लिख दिया हमने, हमें इसको multiply करना, चार गुड़े दो, 8, और हमें 3, 3 डिजिट को लेकर के चलना है, चार और 2 को multiply किया, कितना आगया, 8, 8 में 0 add करो, 8 ही आएगा, 8 में 0 add करो, कितना आएगा, 8 ही आगया, ठीक है, फिर इसको multiply करते हैं, दोस्तों, 2 से, कितना आएगा, 2 गुड़े, 3, 6, और 6 में हमें कितना चलना, 3 डिजिट, देखो ध्यान से, 3 गुड़े, 2, 6, 6, और 4, 10, 10 और 0 मिलके कितना होगा, 0 और carry हमारा 1 हो जाएगा, ठीक है, carry हमारा कितना होगा, 1 हो जाएगा, बहुत बढ़िया, फिर इसको 2 से multiply करते हैं, 2 से multiply किया, 2 गुड़े, 2 कितना होगा, दोस्तों, 4, 4 और 3 ज करते हैं, 0 ही होगा, 0, 2, 2 हुआ, 2 और 3 मिलके, 5, 5 और 1 carry, 6, ऐसे इसको 2 से multiply करोगे, 0 ही होगा, 0, 0, और 2 मिलकर के, अभी कोई carry तो है नहीं, तो सीधा हमारा 2 उतर आएगा, 26, 208, फिर से कहेंगे, दोस्तों, आपको starting में, अगर समझने में दिक्कत आया, तो वीडियो रो और क्योंकि ये thought process ले करके, आप में से बहुत सारे बच्चों ने अपनी calculation खराब किये, तो कि जो चीज़ों को समझने में दिक्कत होती है, वो उसको छोड़ी देते हैं, मत करना ऐसा, अच्छी चीज़ है, अगर आप इसको absorb कर पाएं, तो, फिक है, इतना हो चुका है, अ आप इसी चीज़ को थोड़ा और आगे बढ़ते हैं, मेरे ख्याल से आपको समझ आ गया होगा कि आखरी अंक अगर कुछ भी हो, तो, अगर डबल वन है, उसके बाद लास्ट नूमबर कुछ भी हो, तो बहुत आसानी से multiply कर सकते हैं, अब आपके सामने जो पहला सवाल लि हमारे पास जो कि तीन डिजिट है, एक के बाद दो लिखे, दो डिजिट है, तो हम दो दो जीरो बढ़ा लेगे, डबल जीरो, फोर, टू, वन, और फिर दो जीरो, अब हम देख पा रहे हमारे हमें सबसे पहले किस से multiply करना है, 7 से multiply करना है, पहली नंबर हमारे पास 1 है, हम हमने इसको 7 से multiply करे, 7 एक कम 7, हम 3 numbers को लेके add कर रहे है, 7 एक कम 7, 7 और 0 मिलके 7 हुआ, फिर 7 आ गया, ठीक है, कोई carry बगेर नहीं, इसको 7 से multiply किया, 7 दो लिख 14, 14 होर 3, इनको इतने को add करना ध्यान रखे, 3 डिजिट को, 1, 2, 3, और जिस number को pick कर है, उसी को 7 से multiply, 7 दो लिख 14, 14 होर 1 मिलके 15, 15 और 0 मिलके 15 हुआ, 5 carry हमारा एक चला गया, इसको 7 से multiply करते है, 7 गुड़े 4, 28, 28, 32, 30, 30 और 1 मिलके 31, 31 और 1 carry 32, यानि 2 carry हमारा 3 हो गया, इसको 7 से multiply करते है, 7 गुड़े 0, 7 ही 0 ही होगा, 0 में हमने, अब कितना add करना ध्यान देना, इतना part add करना है, 7 4, 2, 6, और ध्यान रखे, यहां पर mistake हो रही है, 0, 4, 2, 6, 1 carry भी तो था, 3, 4, 3, 6, 3, 3, मिलके 9, इसको 7 से multiply करेंगे, 0 होगा, 004, यानि यहां पर finally value 4 के पराबर, 49257 दोस्तों इस सवाल का जवाब रहा, अगर आप इस पर फिर से कहेंगे, अगर इस पर कुछ questions की practice कर लेंग हाँ है अच्छा खासा भाई process multiply करने का, लेकिन अगर यह तरीके सीखे तो आप बहुत आसानी से कर सकते हैं, अगला जो मैंने आपको example दिया था दोस्तों जड़ा उस पर विचार करें लिखा है आपके सामने 529 multiplied by 14, ठीक है, आपको यह numbers दिख रहे होंगे उपर starting में, 529 multiplied by 144, मुझे उम्मीद देगा आप खुदी इसका जवाब बहुत आसानी से दे सकते हैं, आइज एक बार शुरू करते हैं, तीन डिजिस हम दो 0 इधर बढ़ा देंगे, और फिर बगल में लिख दिया 529 और 2 0 लास्ट में, हम यह आप देख पार हैं दोस्तों की लास्ट नंब इसको 4 से मल्टिप्लाई किया, 4 गुड़े 2, 8, 8 और 9 मिलके 11, इतने को एड़ करना ध्यान दखेंगे, 4 गुड़े 2, 8, 8 और 9 मिलके 17, 17 और 0, 17 ही हुआ, 17 और 3 मिलके 20, अब इस बार कैरी 2 के बराबर आ गया, इसको 4 से मल्टिप्लाई किया, 4 पंचे 20, 20 और 2 मिलके 22, इतन 33, और कैरी कितना चला जाएगा, इस बार 3 के बराबर, फिर इसको 4 से मल्टिप्लाई करोगे, 0 ही होगा, इतने को एड़ करना है, तो 0, 5, 5, 2, 7, 7 और 3 मिलके 10, कैरी 1 के बराबर, इसको 4 से मल्टिप्लाई किया, 0, 0, 5 और 5 और 1 मिलके 6 के बराबर, 6, 0, 3, 0, 6 इस सवाल का जवाब था, I hope कि ये बात आप सभी लोग समझ गया होगे, दोस्तों, सभी लोग इस बात को बहुत अच्छे से समझ गया होगे, दोस्तों, इस तरह से हम लोग मल्टिप्लाई करते हैं, इस तरह से हम लोग मल्टिप्लाई करते हैं, कि अगर आखिरी नंबर, 1, 1 के बाद क पूंचको भी नंबर आए तो आप बहुत अच्छे से कर सकते हो अब इतना हमने डबल डिजित में बताया मतलब सिंगल डो डिजित अगर है पर रहां तब थीजित बताया तो अब मुझे असी उम्मिद है कि आप चाल डिजित खुदी कर सकते हो 111 और उसके बाद last में कुछ भी हो 111 उसके बाद last में कुछ भी हो तो आप खुद भी कर सकते हैं हाई या ना comment box में जरूर बताएगे दोस्तों तो ऐसी ही तमाम चीजें वैदिक में से एक सवाल और जो आपके सामने लिखा था सारी चीजों को अगर connectivity के form में देखो को तो बहुत अच्छे से समझ आ जाएगा हाँ जब चीजें नई होती हैं तो समझने में हो सकता थोड़ी अर्जन आए आप सभी सिद्नी गुजारिश के अगर आपको समझने में दिखका थे तो वीडियो को दो-तीन बार देखो रोक रोक के देखो और एक टेकनिक सीखने के बाद आप उस पे 10 सवाल 15 सवाल खुद प्रैक्टिस करें और उसके बाद आप देखे कितनी फास्ट आपके calculation हो रही है तो वैदिक मैस में इसे तमाम टेकनिक्स होती हैं दोस्तों बहुत पुरा भंडार है जिससे आप अपनी calculation को सुधार सकते हैं बहुत सारे बच्चों की प्रॉब्लम रहती मैस में स्पीड नहीं आ रहे हैं तो इस चीज को ध्यान में रखते हुए दोस्तों हमारा वैदिक म तो आज के सेशन में इतना ही खुश रहें ख्याल रखें और बने रहें अजट 24-7 के साथ